दिखी कैसी यह है यहाँ पर नार्जो 10A स्मार्टफोन जो की रियलमी की तरफ से आपके लिए एक और सीरीज देखने को मिलती है मायर केट में उसी का यह स्मार्टफोन आता है तो अब मैं इसकी वीडियो आपके सामने प्रिजेंट कर रहा हूँ तो हे गाईस आम दिसी से यूट्यूबर एक्स जल्दी से वीडियो को सुरू करते है आसा करता हूँ आपके लिए वीडियो पसंद आएगी दिखी का इस है जाते हमारे पास नार्जो टैने का बॉक्स जिसका बॉक्स यहां पर जो आफ्लाइन सॉप्स होती है बहां से मैंने इसे स्मार्टफोन को लिया है तो इसी वेज़े से इसका जो बॉक्स पगेर है वो विल्कुल टोटली ओपन है जिसमें रियल्मी की ब्रा लियो जी 70 प्रोइसर और 6.5 इंचिस की फॉल इस्क्रीन को मेंसन किया गया है तो जल्दी से इस बॉक्स को सिंपली अन्बोक्स करते हैं और यह बॉक्स यहां पर सिंपली अन्बोक्स हो चुका है फर्शली आपके लिए रखा मिलता है सेक्षन जिसमें रिखा गया है यहा साथ साथ इस स्मार्टफोन में आपके लिए यही फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है जो कि आपके लिए बॉक्स के साथ ही देखने को मिलती है इसके बाद बात करते हैं स्मार्टफोन की देखी गाइस यह आ जाता है मारे पास रियल मी नार जो टैने स्मार्टफोन अगा जिसमें आपके लिए Corning Gorilla Glass 3 की production आती है इसके साथ-साथ ऊपर की साड़ आपके लिए मिलती है एक छोटी जी notch जिसमें लगा हुआ आपके लिए 5 Megapixel का Selfie Camera जिसमें आपके लिए F2.5 का aperture आता है इसके साथ-साथ अगर मैं back में बात करता हूँ तो back में यहाँ पर आता है, इस ट्रपल दीयर camera setup तो primary camera आपके लिए 13 Megapixel का आता है F1.8 aperture के साथ इसके साथ-साथ-साथ अगर मैं बात करता हूँ तो आपके लिए second camera F2.2 aperture के साथ देखने को मिलता है और 3D camera आपके लिए यहाँ पर app 2.4 रपर चेक के साथ देखने को मिलता है इसके साथ सथ तो यहाँ पर आपके लिए flash का support देखने को मिलता है और fingerprint reader, realme की branding और यहाँ पर back में आपके लिए अंदर लगी मिल जाएगी बैटरी 5000 mAh की इसके साथ सथ तो यहाँ पर आपके लिए media tech Helio G70 का processor देखने को मिलता है जो कि यहाँ पर cortex A50 type based है इसके साथ सथ इस battery को चार्ज करने के लिए यहाँ पर आता है micro USB port एक साथ आती है speaker grill, एक mic का support, 3.5 mm audio jack और side में बात करता हूँ तो आपके लिए आपके लिए power lock unlock key realme UI 1.0 पर based है इसके साथ सथ अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो यहाँ पर आपके लिए app drawer भी देखने को मिलता है realme की तरफ से मिल जाते हैं जनसे आप फोटो को capture कर सकते हो इसके साथ सथ यहाँ पर आपको इसके samples देख रहा हूँ जो कि इसी की camera quality को बताते हैं आप नीचे comment में जाके मुझे जरूर बताएं कि आपके लिए इस smartphone की camera quality कैसी देखने को मिले मैं यहाँ पर simply आपसे कहना चारा हूँ कि इ की भी हम यहाँ पर बात कर लेते हैं जैसी हमने finger को tap किया और इसने smartphone को unlock कर दिया मतलब कि जिस price range के साथ सी यह smartphone आता है तो उसके साथ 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 फोटोग्राफिया आपने देखी लिए देखी गाइस यह थी यहाँ पर realme narjo 10a smartphone की unboxing जिसमें आपने देखा कि इस smartphone के साथ आपके लिए क्या-क्या box content देखने को मिलते हैं क्या smartphone की features हैं क्या इस smartphone की specs हैं आप बात करते हैं overall इसकी price की तो यहाँ पर आपके लिए दो variant देखने को मिलते हैं एक आते 3GB RAM के साथ जिसम 999 रुपीज और इसके साथ जो 4G RAM बाला variant है उसकी price आती 9999 रुपीज अब बात करते हैं क्या यह smartphone वर्थ है तो मैं यह recommend करूँगा कि आप यहाँ पर चाहो तो realme C3 को purchase कर सकते हो इसके comparison में because of यहाँ पर ज्यादा changes नहीं है आपके लिए यहाँ पर सिर्फ ट्रिपल दियर camera setup मिलता है उसके comparison में और fingerpin reader ज्यादा देखने को मिलता है realme C3 के comparison में तो उसी वैसे मैं recommend यह करता हूँ कि अगर आपका 8000 का budget है तो आप यहाँ पर realme C3 को purchase कर लो और अगर आपका यहाँ पर 10,000 का budget है तो आप चाहो तो realme 5i यहाँ पर 10,000 के साब से Redmi के भी note 8 वगरा दे यहाँ पर इसके alternative बहुत सारे market में available है जैसे की realme C3 या realme का यहाँ पर 5i तो उस बज़े से यह एक average smartphone है इसमें कमी कोई भी नहीं है बट इसके comparison में जो smartphone आ रहा है वो इससे और बैद आ रहा है और एक 1000 का difference में ली रहा है आपके लिए realme C3 में fingerprint ज्यादा matter करता है तो आप इसके लिए जा सकते हो यही थी smartphone के unboxing के box content के बारे में बता है features के बारे में बता है प्राइस के बारे में बता है अगर आपके लिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like कर सकते हो चैनल को subscribe कर सकते हो और हमें follow कर सकते हो Instagram पर smartphone से related advice के लिए like the video comment below and subscribe my channel thank you for watching guys आगे मिलते हम किसी नई वीडियो में